नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे channel doctor Nigam's homeopathic health care में। अगर आपको हमारे चैनल में बताई गई जानकारियाँ कुछ फ़ायदेमंद दिख रही हैं और आपकी लाइफ को थोड़ा बहुत चेंज कर रही हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। प्लीज़ ऐसा करें। आपको भविष्य में मैं वादा करता हूं कि बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बताऊंगा। आज हम लोग बात करेंगे gastritis की। डॉक्टर इसे gastritis कहते हैं। हम लोग जब इसको gastritis कहते हैं या किसी भी चीज़ के आगे आइटिस लगा देते हैं तो मतलब होता है सूजन आ जाना। Gastritis का मतलब गैस में सूजन आ जाना नहीं होता है, पेट में सूजन आ जाना होता है और इसके कई symptoms होते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट सिम्टम जो होता है वो होता है पेट में जलन लगना, साथ ही साथ गले में, उर्दू में बोलूँ तो हलक में जलन होना, हलक में जलन, गले में जलन, पेट में जलन, साथ ही साथ bloating होना, पेट का फूलना, पेट तना तना लगना, साथ ही साथ गैस का बनना। अब ये गैस बड़ी विचित्र चीज़ होती है, गैस बनती है। उर्दू में बड़ा अच्छा वर्ड यूज़ करते हैं, रेहा बनती है। और अक्सर ये पेशेंट कहता है कि रेहा खारिज नहीं होती, बड़ी ब्यूटीफुली कहते हैं रेहा खारिज नहीं होती, मतलब ये होता है कि गैस पास नहीं होती। साथ ही साथ पेट में भारीपन लगना, उल्टी की फीलिंग लगना, उल्टी हो जाना, खट्टा पानी मुंह में आना, डकारे आना, दर्द रहना और इन द लॉन्ग रन वजन का घटना, ये सारे कॉजेज़ हैं जो कि gastritis के कॉजेज़ माने जाते हैं। ऐसा आजकल क्यों होता है? इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे बड़ा कारण जो देखने में आता है वो ये है कि हमारा खाना ही ख़राब हो गया है। आजकल जो हम खाना खा रहे हैं उसमें कितने फर्टिलाइज़र मिले हुए हैं, उसकी क्या प्रोक्योरमेंट है, उसकी फूड चेन में किस तरह से वो रखा जाता है। तो आपके पास जब भी सब्ज़ी आए, आप सब्ज़ी को पानी में भिगोइए और उसमें अगर हो सके तो थोड़ा सा पोटेशियम परमैंगनेट डाल दीजिए। पिंकी कहा जाता है इसको बोलचाल की भाषा में, किसी भी केमिस्ट के यहाँ मिल जाती है, उसको डाल दीजिए। इससे होगा क्या कि जो वर्म्स होंगे, जो कीड़े होंगे, वो मर जाएंगे और सब्ज़ी और फल जब पानी में डालेंगे और कम से कम आधा घंटा रहने देंगे, उसके बाद उनको बाहर निकालेंगे। बाहर निकाल करके उनको धोएंगे, फिर काटेंगे, छीलेंगे और काटेंगे और उनको फिर पानी में डालेंगे, फिर उनको धोएंगे और तब इस्तेमाल करेंगे। आपके फूड की क्वालिटी सुधर जाएगी, आपका पेट सुधरने लग जाएगा और आपका दिन अच्छा जाने लग जाएगा। सबसे बड़ा कॉज गैस्ट्राइटिस का देखा ही ये गया है बैक्टीरिया और या फंगल इन्फेक्शन हो जाना। दूसरा कॉज स्ट्रेस। आजकल की दुनिया में, भागती दौड़ती दुनिया में हम सब परेशान रहने लगे हैं और ये परेशानी हम लोगों के अंदर स्ट्रेस पैदा करती है। और एक वेगस नर्व होती है जो ब्रेन को कनेक्ट करती है हमारे स्टमक से, जिसकी वजह से हाइपर एसिडिटी, एसिड का सेक्रीशन बढ़ जाता है। फिर इरिटेंट्स, तमाम लोग तमाम इरिटेंट्स ले रहे हैं। बच्चे रेड बुल पी रहे हैं, रेड बुल में कैफीन है, कैफीन एक बहुत पोटेंट स्टिमुलेंट, स्टिमुलेंट है एसिडिक फॉर्मेशन का। बच्चे बियर पी रहे हैं, बड़े बियर पी रहे हैं, बच्चे शराब पी रहे हैं, बड़े शराब पी रहे हैं। शराब पीने से बहुत ज़्यादा एसिडिक सेक्रीशंस हो जाते हैं। साथ ही साथ शराब के साथ जो चखना होता है, वो चखना क्या होता है, घी तेल से लबरेज चीज़ें होती हैं, वो एसिडिटी बढ़ाती है। फिर हर आदमी के मुंह में गुटखा है, किसी के मुंह में गुटखा है, किसी लेडी के मुंह में पान मसाला है मीठा वाला, किसी के दोहरा है, कोई पान खा रहा है तंबाकू वाला। इन सब चीज़ों से पेट का इरिटेशन बढ़ता है, एसिडिक सेक्रीशन बढ़ता है। बहुत सारे ऐसे डिजीज़ हैं जिनमें कि आपको एसिडिटी बढ़ सकती है। बहुत सारी दवाइयाँ, इनफैक्ट सारी एलोपैथी की दवाइयाँ एसिडिटी बढ़ाती हैं। इसीलिए आपका डॉक्टर जब आपको एसिडिटी की दवा दे, जब आपको नॉर्मल प्रिस्क्रिप्शन 10-12 दवाओं का देता है तो साथ ही साथ एक एसिडिटी की दवा जोड़ देता है, क्योंकि उसको मालूम है कि उसकी अपनी दवा से एसिडिटी बढ़ने वाली है। फिर ओल्ड एज में भी एसिडिटी बढ़ती है। ये कॉमन कॉजेज़ हैं एसिडिटी हो जाने के। ऐसे केसेस में आपको क्या करना चाहिए? देखिए, एसिडिटी को कंट्रोल करने के कई बेसिक तरीके हैं। एक तो लिक्विड डाइट बढ़ा दीजिए, डाइट में एसिडिक चीज़ें कम लीजिए। एसिडिक चीज़ें क्या होती हैं और एल्कलाइन चीज़ें क्या होती हैं, ये मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। साथ ही साथ आप एक्सरसाइज शुरू करिए, कम से कम 5000 स्टेप्स हफ्ते में 5 दिन ज़रूर चलिए। हो सके तो अनुलोम विलोम करिए, इससे आपका मेंटल स्ट्रेस कम होगा। मेंटल स्ट्रेस कम होगा तो एसिडिटी कम होगी।
साथ ही साथ खाने को धो करके अच्छी तरीके से पकवाइए। जब खाना खाइए तो उसको आराम से चबा करके लीजिए। खाने के बीच में पानी मत पीजिए, पर खाने के पहले और खाने के बाद पानी का सेवन करिए। साथ ही साथ नींद अच्छी लीजिए और खाने में आपको जो चीज़ें नहीं लेनी है, जिन चीज़ों से बचना है, अगर आपको एसिडिटी है तो उन चीज़ों के मैं नाम बताता हूँ। ये सारी एसिडिफाइंग चीज़ें हैं, जैसे मीट या मीट प्रोडक्ट, फिश, सारी शुगर्स एसिडिफाई करती हैं। साथ ही साथ डेयरी प्रोडक्ट, आजकल के डेयरी प्रोडक्ट तो माशाअल्लाह उनके अंदर क्या मिला है ये आपको नहीं मालूम। कहो यूरिया पड़ी हो, कहो उसके अंदर आपके दूध वाले ने हार्मोन लगा करके दूध घर में लाया हो। कार्टन वाले दूध फिर भी बेहतर हैं। और डबल टोन्ड दूध का सेवन करें अगर दूध का सेवन ही करना है, क्योंकि उससे आ, मलाई का कंटेंट कम हो जाता है। चॉकलेट्स आपको अच्छी लगती होंगी, मगर चॉकलेट्स एसिडिटी बढ़ाती हैं। कॉफ़ी और टी एसिडिटी बढ़ाती हैं। टी पिएं तो माइल्ड टी पिएं, विद मिल्क पिएं, और कॉफ़ी तो कतई मत लें। फ्रूट आपके लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन फ्रूट जूस आपको एसिडिटी बढ़ाएंगे। सोडा, लोग कहते हैं एसिडिटी हो रही है सोडा पी लो, सोडा से एसिडिटी बढ़ती है। और सारे तरह की शराब, खैनी, गुटखा, माउथ फ्रेशनर, ये सब एसिडिटी बढ़ाएंगे अगर आप इनका ज़्यादा सेवन करेंगे। तो फिर एल्कलाइन या एल्कलाइजिंग फूड क्या हुए? एल्कलाइजिंग फूड वो फूड होते हैं जैसे कि वेजिटेबल्स, जैसे कि नॉन सिट्रस फ्रूट्स, जैसे एप्पल ही सही। एप्पल को खाने के लिए मैं आपको बता दूं, आजकल एप्पल जो आता है उसमें पॉलिश होती है, बड़ा चमकता हुआ एप्पल आता है, वैक्स की पॉलिश होती है। गर्म पानी में पहले उसको धोइए फिर खाइए। वेजिटेबल्स में एक चीज़ ध्यान रखिए, घ्योर, ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेड, ये सारी वेजिटेबल्स इस कलर की आपके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी। उनको मसालेदार चटपटा खाने की तरह मत बनाइए, सादे सादा खाने में बनाइए। घी तेल की मात्रा कम रखिए और स्प्राउट्स का ज़्यादा सेवन करिए। <clears throat> फ्रेश वेजिटेबल्स आपके लिए ज़्यादा अच्छी हैं, फार्म फ्रेश वेजिटेबल्स। साथ ही साथ अब मैं आपको बताता हूँ <clears throat> कि homoeopathy आपकी क्या मदद कर सकती है। देखिए, जब भी आप कभी एसिडिटी का इलाज कराने जाते हैं तो आपको अक्सर म्यूकेन टाइप के जेल दे दिए जाते हैं, जिससे एसिडिटी से आ, कम हो जाती है।
जो एसिड को न्यूट्रलाइज करते हैं, ऐसे जेल होते हैं। जेलुसिल हो गया, म्यूकेन हो गया, इस तरह के जेल्स होते हैं। दूसरा, डॉक्टर्स आपको एंटीहिस्टामिनिक दे सकते हैं, एच टू ब्लॉकर्स कहते हैं उन्हें, जैसे कि रैनिटिडीन, सिमिटिडीन, रैबीप्राजोल, ये सारी दवाएं दी जा सकती हैं। इन द लॉन्ग रन इन दवाओं की आदत पड़ जाती है, कभी ना कभी आपको homoeopathy की तरफ मूव करना ही पड़ेगा। और homoeopathy में इतनी ब्यूटीफुल दवाइयाँ हैं आपकी एसिडिटी के लिए कि आपको चमत्कारिक रूप से आराम दे सकती हैं। एक एग्जाम्पल देता हूँ, एक दवा है नक्स वोमिका, इसको मैं पार्टी ड्रग भी कहता हूँ। लो पोटेंसी में नक्स वोमिका अगर आप दस बूंद किसी पार्टी में जाने से पहले ले लें और पार्टी से आ करके ले लें तो एसिडिटी नहीं होगी। दूसरी दवा है कार्बोवेज, इसमें पेट में गैस बहुत बनती है, कभी कभी गैस का गोला घूमता है। गैस का गोला घूमे, एसिडिटी हो तो एक और दवा फ़ायदेमंद होती है रेफेनेस, खास करके उन पेशेंट्स के लिए जिनके गॉल ब्लैडर कट चुका हो या पेट में सर्जरी हो चुकी हो, उसके बाद एसिडिटी हो रही हो, रेफेनेस बहुत काम की दवा होती है। ऐसे ही अर्जेंटम नेट, पेशेंट को शुगर खाने से एसिडिटी होती हो, शुगरी चीज़ों से एसिडिटी होती हो, पेशेंट को घबराहट लगती हो, पेट में गैस बनती हो, बंद कमरे में घुटन होती हो, अर्जेंटम नेट। जैसे कि लाइकोपोडियम, पेशेंट के चार बजे के से आठ बजे के बीच में गैस बनती हो, पेशेंट को खाना गर्म अच्छा लगता हो, खाने के बाद मीठा खाने का मन करता हो, पेशेंट को उलझन बेचैनी घबराहट रहती हो, ऐसे पेशेंट को लाइकोपोडियम दवा देने से उसकी एसिडिटी ख़त्म हो जाती है। ऐसी तमाम दवाएं हैं homoeopathy में जो कि काम करती हैं। आर्सेनिक एल्बम एक दवा है जो कि काम करती है, इसमें पेशेंट बेचैन बहुत होता है, एसिडिटी होती है, कभी कभी पतले दस्त भी होते हैं। नक्स वोमिका में दस्त भी हो सकते हैं, कब्जियत भी हो सकती है। तो तमाम दवाएं हैं, आप होम्योपैथ के पास जाएंगे, एक प्रोफेशनल होम्योपैथ आपकी पूरी हिस्ट्री लेगा, पूरी हिस्ट्री लेने के बाद आपको वो गाइड करेगा और सही दवा देगा और आपकी एसिडिटी हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको एक हेल्दी पेट और एक हेल्दी लाइफ की शुरुआत करने का मौका देते हुए मैं अपनी बातों को समाप्त करता हूँ। नमस्कार।